जी, सबसे पहले तो congratulation film की सफलता के मौके पर हम सभी
Thank you यार, thank you so much. मैं आपको देखूँ कि सामने देखूँ?
सवाल सुन लीजिए यहीं से। ढेरों सारी प्रॉब्लम के बाद फिल्म को रिलीज नहीं होने दिया, इन सब कुछ पीएम नरेंद्र मोदी फेस करने के बाद अब हम सभी सफलता Success के मौके पर प्रेजेंट है, तो क्या कुछ फीलिंग होती है ऐसे मौके पर?
यार बस ईश्वर को thank you करता हूँ रोज़ कि इतनी आ, इतनी मुश्किलें हमने फेस की, उसके बावजूद फिल्म को इतनी अच्छी रिलीज़ मिली, सबका सपोर्ट मिला, लोगों का प्यार मिला। छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे लोगों ने वीडियोस भेजे कि फ़लानी जगह में स्टैंडिंग ओवेशन हो रहा है तो हम भेज रहे हैं, चाहे वो अबू धाबी में जब गए थे तब, या जब कनाडा में हुआ, या जब ऑस्ट्रेलिया से लोगों ने वीडियोस भेजे या पोस्ट किए ऑनलाइन, और हिंदुस्तान में भी जब लोग भेज रहे थे कि भाई पिक्चर हाउसफुल चल रही है, फिल्म के बाद नेशनल एंथम चला, लोग गाने लग गए पूरी देशभक्ति की भावना के साथ में, तो ये सब चीज़ें सुन के बहुत अच्छी लगी। लेकिन सबसे ख़ास मेरे लिए एक बात थी कि एक नौ साल की छोटी बच्ची जिसने हमारी फिल्म पीएम नरेंद्र मोदी देखी, उसने कहा मुझे कि आ, आ, मैं ना हमेशा एक्ट्रेस बनना चाहती थी, लेकिन ये फिल्म देखने के बाद मैंने डिसाइड कर लिया मुझे प्राइम मिनिस्टर बनना है। तो ये जो इम्पैक्ट एक रहा है इस फिल्म का, ये मुझे लगता है कि हमारा असली उद्देश्य था, एक इंस्पिरेशनल फिल्म बनाना, देशभक्ति के ऊपर फिल्म बनाना, और बहुत प्यार मिला। तो very very thankful to God and to all the people who supported the film. यार
और और हमने देखा कि फिल्म रिलीज होते ही पीएम मोदी की जी की विक्ट्री भी हो गई और लोकसभा इलेक्शन में वो बहुत ही भारी से जीते भी, तो उन्हें क्या कुछ कहना चाहेंगे?
जी नहीं यार, बहुत खुशी की बात है। आ, मोदी जी तो काम ही कर रहे हैं, लेकिन खुशी हमें होनी चाहिए, भारत को होनी चाहिए, क्योंकि एक जो एक भारत को नई बुलंदी पे ले जाना है, जो हमारी फिल्म में भी हमने एक डेडिकेशन दिखाया है मोदी जी का, वो पिछले पाँच साल में जो उन्होंने किया है, शायद काफ़ी लोग कहते हैं कि पचास साल में भी हिंदुस्तान में वो सब नहीं हो पाया जो उन्होंने पाँच साल में किया। तो अगले पाँच साल में मुझे लगता है कि भारत को भारत को भी जीडीपी के हिसाब से कहते हैं कि पाँचवें स्तर पे है भारत, आ, तो मुझे लगता है कि अव्वल स्तर पे ले आएँ, मुझे बहुत खुशी होगी, मेरा देश आगे बढ़ेगा। हम सब बहुत आ, आ, बहुत होप रखते हैं उनसे, बहुत आशाएं रखते हैं मोदी जी से, और मुझे लगता है कि वो हमेशा की तरह आशाओं पे खरे उतरेंगे।
इसके अलावा और अब ट्वेंटी नाइनटीन में और क्या कुछ हमें आपके प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे?
तो पिछला साल बहुत अच्छा गया इनसाइड एज के लिए, हमें एमी नॉमिनेशन मिला, तो इसीलिए हमने बैक टू बैक दो सीज़न शूट किए, सीज़न टू और अब मैं सीज़न थ्री, जिस दिन एक्चुअली चौबीस को पीएम नरेंद्र मोदी रिलीज़ हुई थी, उसी दिन मेरा first day of shoot for Inside Edge season three शुरू हो गया। बहुत अच्छा लगता है एक्सेल के साथ काम करना, पूरी टीम, करण अंशुमन, पूरे सारे एक्टर्स, रिचा, तनुज, It's like going back home. तो अब तीसरा सीज़न मैं शूट कर रहा हूँ। ये सीज़न फिनिश करने के बाद एकता के साथ कुछ आ, बहुत एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है जो मैं उसके बाद शुरू करूँगा, और आ, एक दो चीज़ें हैं जिसकी अनाउंसमेंट आप शायद जल्दी सुनेंगे।
एंड हम देखते हैं कि इन सब बीच के बीच में ट्विटर पर आप भी बहुत ही एक्टिव रहते हैं, लेकिन हमने देखा कि last day mister Amitabh Bachchan ji का ट्विटर हैक कर दिया गया, तो आप इन सारी चीज़ों को आप कैसे देखते हैं, आप कैसे?
यार ये लाइफ है, क्या कर सकते हैं, हैक हो गया हो गया, और आ, सब जानते हैं बच्चन साहब को, और आ, उनकी एक आ, बहुत बड़ी रिस्पेक्ट है, बहुत बड़ी गरिमा है। मुझे लगता है कि कोई भी अगर आ, आ, कुछ भी आ, मस्ती करने की कोशिश करे उनके अकाउंट के साथ तो लोगों को तो पता ही चलता है। आ, बहुत सारे लोग उनको पूरी दुनिया फॉलो करती है, तो I don't think that should be an issue. हाँ, ट्विटर के लिए ये इशू है कि किस तरह से वो हैक करने के जो नए नए तरीके लोग लेकर आते हैं उन्हें रोकते जाएं तो बेहतर होते जाएं।
हाँ, और आप एक एक्टर, एक हस्बैंड के साथ साथ ही हैं, आप एक फादर भी हैं। सिक्सटीन ऑफ जून को जो है फादर्स डे भी आ रहा है, तो इसे कैसे देखते हैं आप, कैसे सेलिब्रेशन होने वाला है और क्या कुछ कहना चाहेंगे फादर्स डे के मौके पर?
जी, मैं अभी वापस मालदीव से अभी भी आया हूँ।
हम्म हम्म छुट्टियाँ।
फैमिली वो बहुत दिनों के बाद छुट्टी के लिए ले गया था। ये फिल्म के Success के बाद थोड़ा सा मैंने कहा कि मुझे भी ब्रेक लेना है, बच्चों को बहुत दिनों से समय नहीं दे पाया, और बहुत मज़ा आया उस वेकेशन में। वापस आते वक्त मेरे पीछे एक पायलट साहब बैठे हुए थे, he was travelling back, और वो मुझे कह रहे थे कि क्योंकि वो देख रहे थे कि मैं दोनों बच्चे अगल बगल मेरे, मैं बीच में, और दोनों बच्चों के साथ मैं अलग अलग गेम्स खेल रहा था, ऐसी गेम्स जिससे शायद वो कुछ सीखें, बेहतर हों लाइफ में, और अच्छी अच्छी कहानियाँ, छोटी बातें तीन साढ़े तीन घंटे की फ़्लाइट में बैठे बैठे हम कर रहे थे। तो उन्होंने मुझे एक बहुत सुंदर बात कही कि लोग अक्सर आईपैड हाथ में थमा देते हैं या फिर नैनी मेड को पकड़ा देते हैं कि संभालो बच्चे, और अपने में लग जाते हैं। लेकिन ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप अपने बच्चों के साथ इस तरह से इंटरेक्ट करते हो। तो मुझे लगता है कि फादर्स डे पे यही है, every day is Father's Day, और uh, हर दिन अगर हम अपने बच्चों को थोड़ा सा क्वालिटी टाइम दे सकें। हम भागदौड़ इतनी करते हैं, मेहनत इतनी करते हैं, हम भूल जाते हैं हम किसके लिए कर रहे हैं। मेरे लिए तो मेरी फैमिली सबसे बड़ी वेल्थ है, और मेरे बच्चे खुश रहें, लोगों की दुआ बस यही लगे मुझे।
Thank you so much and good luck.
जय हिंद, thank you.